सो लेटेस्ट डेट है आज का twenty seventh of March 2023। Market ने आज बहुत ही ज़्यादा वेयर्ड चीज़ें की हुई है, बट फॉर्चुनेटली मैंने आज के दिन पे बुक किया हुआ है 64,000 कैपिटल मैंने यूज़ किया हुआ है 3 लैक्स के आसपास। एक अच्छी ट्रेड मेरे को यहाँ पर मिल गई तो मेरा अच्छा खासा पैसा यहाँ पर बन गया। अगर आप यहाँ पर ध्यान देते हो, ये मैंने क्या किया, 1,50,000 इसमें इन्वेस्ट किया, 1,50,000 इसमें इन्वेस्ट किया और इस पर मैंने एक अच्छा खासा जो मेजोरिटी ऑफ द पैसा है वो मेरा यहाँ पर इस ट्रेड के अंदर ही यहाँ पर बना हुआ है। आप एक बार कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए कि यहाँ पर आपको क्या सेटअप वगैरह दिख रहा है। तो इंटरेस्टिंगली मैं देखता हूँ, नोट करता हूँ कि आप कितना समझ पाते हो जितना मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। ओके, सो अब बात करते हैं, कल है monthly expiry for Nifty financial service, तो उसके ऊपर हम लोग लास्ट में डिस्कस करेंगे। पहले हम बात करते हैं निफ्टी के ऊपर कि कल हमको निफ्टी में कैसे प्लान करना है। तो देखिए ट्रेडर्स, यहाँ पर हमको क्लियरली दिख रहा है बॉस, मार्केट ने जो मैं ट्रैप की बात कर रहा था वो मैं आपको पहले समझाता हूँ। देखो ये क्या था, ये था ब्रेकडाउन, ठीक है। यहाँ पर अगर मैं प्रॉपरली ट्रेंड लाइन यहाँ पर एक फिबोनाची भी ड्रॉ करता हूँ और ट्रेंड लाइन भी ड्रॉ करता हूँ तो देखिए यहाँ पर परफेक्ट सेटअप था। क्या था यहाँ पर सेटअप, यहाँ पर ध्यान दीजिए ट्रेडर, देखो यहाँ पर मार्केट ने क्या किया, 50% का रिजेक्शन लगाया, ब्रेकडाउन दिया, इस लेवल्स के आसपास कहीं ना कहीं रिट्रेसमेंट आया, मतलब एक ब्रेकडाउन होने के बाद ये रिजेक्शन लेवल था, लास्ट केस जिसको हम बोलते हैं, यहाँ से मार्केट को नीचे आना चाहिए था, बट मार्केट ने यहाँ पर क्या किया, मार्केट ने और एक अच्छा खासा मोमेंटम यहाँ पर दिखाया। यहाँ पर जो भी सेलर्स थे उनको किक आउट किया और यहाँ पर क्लोजिंग के टाइम पे एक बहुत अच्छा खासा हमको यहाँ पर सेल ऑफ देखने को मिला। तो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट डे था पैसा कमाने के लिए, बट सेटअप अगर अच्छे मिल जाते हैं, लेवल्स वगैरह समझ में आते हैं तो बहुत इजीली आप पैसा कमा सकते थे, बट डिफिकल्टी थी, लेवल बहुत ज़्यादा हाई हो चुका है। अभी थोड़ा बहुत मार्केट में आपको अटेंटिव होते हुए काम करना पड़ेगा। एक और इंपॉर्टेंट चीज़, कल का जो मैंने वीडियो पोस्ट किया था पीएमएस का, उसको मैंने डिलीट कर दिया है क्योंकि आप लोगों का सपोर्ट वगैरह नहीं था। मैंने बहुत प्यार से वो वीडियो बनाया था बट आपकी तरफ से सपोर्ट नहीं था, तो वैसे तो मैं प्राइवेट कर देता हूँ वीडियो, आज मैंने थोड़ा सा एग्रेसिव होते हुए मैंने डिलीट कर दिया, उसके बाद मेरा मन नहीं किया, मैंने उसको उड़ा दिया अभी, ठीक है। थोड़ा सा सपोर्ट कर दिया करो ट्रेडर्स, बहुत दिल से वीडियोस बनाता हूँ मैं, ऐसा नहीं कि मैं कुछ क्रूअल माइंडसेट रखता हूँ वगैरह यहाँ पर, ठीक है। चलो बात करते हैं हम लोग अब हमको कैसे प्लान करना है यहाँ पर। तो देखिए ट्रेडर्स सिंपल है, मैं तीनों चीज़ों के ऊपर बात करता हूँ, gap up, gap down, flat opening अगर होता है तो फिर कैसे हमको यहाँ पर काम करना है। अब लेट्स से यहाँ पर मार्केट ने क्या किया, ये सपोर्ट था, ये सपोर्ट था और यहाँ पर मार्केट ने एक ब्रेकडाउन देते हुए कहीं ना कहीं क्लोजिंग इस लेवल्स के आसपास दिया हुआ है। अब हमको कल के दिन पे कैसे प्लान करना है वो बात करते हैं। तो पहले इसको हम उड़ा देंगे। नॉलेज से सबसे पहले हम बात करते हैं कि अगर कल के दिन पे फ्लैट ओपनिंग होती है तो क्या करना है हमको। देखो अगर यहाँ पर कल के दिन पे फ्लैट ओपनिंग होती है तो हमको कुछ भी नहीं करना है ट्रेडर्स। क्यों नहीं करना है? क्या हम यहाँ पर सपोर्ट लेवल्स के आसपास नहीं, क्या हम बाय नहीं कर सकते? बिल्कुल नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पर प्रोबेबिलिटी है कि मार्केट हल्का फुल्का रिट्रेसमेंट दिखाने के बाद अगेन जो यहाँ पर इस लेवल्स के आसपास जो आज के दिन पे बाय करते हुए क्या वो उसको उनके स्टॉप लॉसेज यहाँ पड़े होंगे, वो हिट करने के लिए आ सकता है। तो हमको प्लान सिर्फ और सिर्फ सेलिंग का करना है।
कैसे करना है वो मैं आपको बताता हूँ। लेट्स से कि फ्लैट ओपनिंग होता है या गैप डाउन ओपनिंग होता है, दोनों केस को हम लोग एक साथ कंबाइन करते हुए यहाँ पर सीखेंगे और डिस्कस करेंगे कि हमको एग्जैक्टली करना कैसा है। लेट्स से यहाँ पर अज्यूम करते हैं कि कल के दिन पे यहाँ पर फ्लैट ओपनिंग हो गया हमारा इस लेवल्स पे, या हमारा गैप डाउन ओपनिंग हो गया इस लेवल्स के आसपास। तो दोनों ही केस में हम क्या करेंगे, दोनों ही केस में हम यहाँ पर पहले तो रीजंस ढूंढेंगे कि हमको सेल कहाँ करना है और लेवल ढूंढेंगे। देखो सिंपल वे में यहाँ पर हम क्या करेंगे, टॉप से लेके अगर फ्लैट ओपनिंग होता है तो हम लोग ये लेवल्स पे हम लोग यहाँ पर लगाएंगे फिबोनाची और वेट करेंगे किस लेवल्स का, वेट करेंगे हम लोग ट्रेडर्स मार्केट को थोड़ा इसको ऊपर की तरफ यहाँ पर आने दीजिए। कौन से लेवल्स पे, ये लेवल्स के आसपास, मतलब समवेयर अराउंड सेवनटीन थाउजेंड के आसपास मार्केट को आने दीजिए। इस लेवल्स पे शॉर्ट करने के दो फायदे हैं। एक, आपके पास डिफाइंड टारगेट है जो आज कल की ओपनिंग होगी, that will be your target. दूसरा, यहाँ पर आप स्टॉप लॉस सिर्फ थर्टी टू फोर्टी पॉइंट्स के आसपास का प्लान करोगे, उससे ज़्यादा आपको यहाँ पर स्टॉप लॉस लेने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि इस लेवल्स के ऊपर निकलेगा तो हाई प्रोबेबिलिटी कहीं ना कहीं यहाँ पर लोगों के स्टॉप लॉस जो पड़े वो हिट करने के लिए आ सकता है। अगर गैप डाउन खुल गया तो क्या करेंगे, सिंपल यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैं आपको समझाता हूँ। इस केस में हम लोग क्या करेंगे, फिबोनाची को थोड़ा एक्सटेंड कर देंगे, ठीक है, और यहाँ पर फिर क्या करेंगे, मार्केट को थोड़ा ऊपर आने के लिए यहाँ पर स्पेस देंगे। लेट्स से मार्केट यहाँ से ऊपर की तरफ इस लेवल्स के आसपास आया, कल का क्लोजिंग है, या लेट्स से इस लेवल्स के आसपास या थोड़ा बहुत और ऊपर की तरफ आया। तो देखो ये क्या है, ये सपोर्ट है, सपोर्ट है, सपोर्ट है। अब इस लेवल्स पे क्या करेगा मार्केट, इस लेवल्स पे वो रिजेक्शन फेस करेगा। पहले सपोर्ट था, सपोर्ट था, सपोर्ट था, मार्केट यहाँ खुला, इस लेवल्स के आसपास आया तो यहाँ पर वो रिजेक्शन फेस करेगा। साथ में 38.2% का रिजेक्शन बैठ रहा है, मतलब समवेयर अराउंड 16,980 वाला जोन है, ठीक है। गैप डाउन खुलता है, फ्लैट ओपनिंग होता है, मार्केट को पहले थोड़ा ऊपर जाने दो, छोटे स्टॉप लॉस से काम करना है, अच्छे आर आर रेशो के ऊपर काम करना है, तो ये सब चीज़ें करना पड़ेगा। फ्लैट ओपनिंग होता है, कहीं पे भी गैप अप या गैप डाउन ओपनिंग होता है, आप रैंडमली ट्रेड करोगे, आर आर रेशो नहीं डिसाइड करोगे, लेवल नहीं देखोगे, रीजन नहीं फाइंड आउट करोगे, तो थोड़ा सा डिफरेंशिएट करो, थोड़ा सा चेंजेस लाओगे ट्रेडिंग में, तो रिजल्ट्स में भी आपके चेंजेस डेफिनेटली आपको मिल सकता है यहाँ पर। ओके, तो अब यहाँ पर बात करते हैं लेट्स से फ्लैट ओपनिंग और गैप डाउन ओपनिंग का, तो दोनों डिस्कस करनी है हमें यहाँ पर। अगर बहुत बड़ा गैप डाउन खुलता है तो भी उस केस में आपको फिबोनाची को एक्सटेंड करना है यहाँ पर। लेट्स से अगर यहाँ खुल गया, इस लेवल्स के आसपास खुल गया, तो फिर हम लोग फिबोनाची यहाँ पर लगाएंगे और फिर हमारे पास ये जो ये सपोर्ट लेवल है, this will act as an resistance. यहाँ पर साथ में आपका 23.6% का रिजेक्शन भी यहाँ पर आपका बैठेगा। Let's say gap up open हो गया इस लेवल्स के आसपास, तो आपके पास अगेन इस लेवल्स पे रिजेक्शन वाला लेवल है, तो आप यहाँ पर प्लान कर सकते हो। बाइंग कहाँ करनी है वो मैं आपको बता दूँ। देखो ये है बाइंग वाला लेवल, 17,100 इसके ऊपर अगर ऐसा क्लोज देता है, ये ये जो है ना रिजेक्शन लेवल, इसके ऊपर क्लोज देता है 40 पॉइंट्स के आसपास का हम स्टॉप लॉस प्लान करेंगे। टारगेट क्या देंगे? 17,200। यहाँ पर भी क्या है, यहाँ पर भी आपको वन रेशो टू पॉइंट फाइव के आसपास यहाँ पर आपको मिल रहा है। इस लेवल्स के आसपास ट्रेड कर रहा है, इस लेवल्स के आसपास ट्रेड कर रहा है, ये दोनों जो जोन है ये हो जाएंगे आपके ट्रैप वाले जोन। इससे आपको बचना है, अपने पैसे बचाने हैं। ट्राई टू अंडरस्टैंड, कहीं पे भी ओपन होने दो। रिजेक्शन वाले लेवल हमको अभी समझ में आ चुके हैं और यहाँ पर अगर लेट से ऊपर की तरफ जाते हैं तो कहाँ पर हमको बाय करना है वो क्लियर हो चुका है। अगर हम बात करें बैंक निफ्टी की तो देखिए ट्रेडर्स, बैंक निफ्टी ने यहाँ पर क्या किया आज, बैंक निफ्टी ने यहाँ पर कहीं ना कहीं ब्रेकडाउन दे दिया है। ऊपर से अगर हम लोग फिबोनाची ड्रॉ करके देखते हैं इस लेवल्स पे, ये टॉप टू बॉटम यहाँ पर देखते हैं तो कहीं ना कहीं 38.2% के आसपास का रिजेक्शन दिया हुआ है। तो देखो इसमें भी सेम केस आके बैठता है जो कि निफ्टी का, थोड़ा फाइनेंशियल निफ्टी का थोड़ा सा अलग है क्योंकि वो ज़्यादा कमजोर दिख रहा है कंपेरेटिवली बैंक निफ्टी, उसके ऊपर हम लोग बाद में बात करते हैं। यहाँ देखो अगर फ्लैट ओपनिंग होता है, आइडियली देखा जाए तो इसका जो नेक्स्ट सपोर्ट बैठता है वो कहाँ बैठता है, इसका नेक्स्ट सपोर्ट बैठता है ये जोन के आसपास, यहाँ इस लेवल्स के आसपास, which is somewhere around 39,000, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट सपोर्ट आके बैठता है वो बैठता है 38,600 के आसपास। ये दोनों सपोर्ट लेवल्स हैं इसके मेजर, ठीक है। अब अगर लेट से कल के दिन पे फ्लैट ओपनिंग होता है तो ये तो कंफर्म है कि यहाँ पर जो स्टॉप लॉस लेके बैठे हुए हैं लोग, उनका स्टॉप लॉस तो वो हिट करेगा ही करेगा। उसके बाद अगर थोड़ा बहुत रिजेक्शन देता है इस जोन पे, मतलब समवेयर अराउंड 39,360 ये लेवल्स के आसपास अगर आता है तो हम सेलिंग प्लान कर सकते हैं। गैप अप खुलता है, ये जो जोन होगा, लेट्स से यहाँ पर गैप अप खुल गया थोड़ा बहुत, या लेट्स से फ्लैट ओपनिंग होने के बाद यहाँ पर नहीं रुकता, थोड़ा और ऊपर आता है, तो ध्यान रखना ये है अपर जोन। अपर जोन है आपका समवेयर अराउंड 39,760, ये हो गया आपका अपर जोन इस लेवल्स के आसपास, और ये नीचे का हो जाएगा आपका लोअर जोन 39,300। फिर मार्केट आपको पूरा दिन sideway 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 ऊपर आता है तो सेल करो, नीचे आता है तो बाय करो, बस आपको ऐसा करते रहना है। अगर मार्केट इस जोन के आसपास आ जाता है तो एक्शन कब लेना है, जब मार्केट इसको ब्रेकआउट देगा तब एक्शन लेना है। ये लेवल पे फ्लैट ओपनिंग होती है तो हम लोग ट्राई करेंगे, छोटा मोटा सेल करने के हिसाब से प्लान करेंगे 39,360, उसमें भी आपको 50 टू 60 पॉइंट्स के आसपास का स्टॉप लॉस देना है। बड़ा स्टॉप लॉस यहाँ पर हमको प्लान नहीं करना है क्योंकि मुझे लगता है ऐसा कल के दिन पे स्पेशली अगर फ्लैट ओपनिंग या थोड़ा बहुत गैप अप ओपनिंग होता है तो ये अपर जोन है, ये लोअर जोन है, मार्केट इसके अंदर ही आपको ट्रेड करते हुए पूरा दिन ट्रैप करते हुए दिखा सकता है। हाई प्रोबेबिलिटी है अगर इस जोन के अंदर अगर हम आ जाते हैं तो हमको एक्शन क्या लेना है, थोड़ा बहुत ऊपर आता है, यहाँ रिजेक्शन फेस होगा 39,360 के आसपास, तो हम लोग यहाँ पर प्लान कर सकते हैं सेल करने के लिए 50 टू 60 पॉइंट्स के आसपास का अपना स्टॉप लॉस होगा। टारगेट हम क्या देंगे, टारगेट हम देंगे ये आज का जो बॉटम बना हुआ वो। अगर लेट्स से गैप डाउन ओपनिंग होती है तो ये यहाँ पर मार्केट आ गया, फ्लैट ओपनिंग होने के बाद नीचे आया, गैप डाउन ओपन होने के बाद नीचे आया, तो क्या करेंगे उस केस में ट्रेडर्स देखो सिंपल है, हमको क्या करना है, हमको यहाँ पर हमारा फिबोनाची एक्सटेंड करना है। लेट्स से यहाँ खुल गया, ठीक है। तो उस केस में हम क्या करेंगे, यहाँ पर फ्लैट मतलब गैप डाउन खुलने के बाद ओपनिंग पे हमको कुछ नहीं करना है, हमको वेट करना है। तो बड़ा सा इसको ऊपर आने दो। ये है हो गया हमारा सपोर्ट लेवल जिसको मार्केट ने यहाँ ब्रेक किया हुआ है, साथ में 23.6% का रिजेक्शन बैठ रहा है। तो अगेन यहाँ पर हम क्या करेंगे, 39,300 के आसपास शॉर्ट करेंगे, 50 टू 80 पॉइंट, 70 टू 80 पॉइंट्स के आसपास का आपका यहाँ पर स्टॉप लॉस होना चाहिए। टारगेट क्या होगा, जो कल का गैप डाउन वाला ओपनिंग होगा, that will be our target. अच्छा, जैसे कि हमने कल भी डिस्कस किया हुआ था कि इन केस ऊपर के लेवल्स पे आता है तो हम शॉर्ट प्लान कर सकते हैं। तो यहाँ पर ध्यान दो ट्रेडर्स, अब मैं यहाँ पर आपको क्या बोल रहा हूँ, आपको बोल रहा हूँ 39,300 के आसपास आपको शॉर्ट करना है। स्टॉप लॉस क्या देना है, 70 टू 80 पॉइंट्स का स्पॉट का स्टॉप लॉस देना है। अगर आपको यहाँ पर वन रेशो टू मिलता है तो एटलीस्ट आपको ये करना है कि वन रेशो वन वाला टारगेट तो आपको यहाँ पर 80% बुक करना है। 20% जो है आप प्ला, प्लान कर सकते हो, जो अल्टीमेटली टारगेट मैं यहाँ पर आपको बोलता हूँ 39,000, जो आप समझो कल की ओपनिंग हो जाएगी 39,100। तो यहाँ पर 200 से 250 पॉइंट की बात कर रहा हूँ, तो वो वन वे जाने का जरूरत है, मतलब प्रोबेबिलिटी है, नहीं हो सकता ऐसा। थोड़ा बहुत आपको वो डराएगा, ऐसा करते हुए निकालेगा। तो इस बेटर कि यहाँ पर आपको वन रेशो टू टारगेट मिलता है या तो पूरा बुक करो। अल्टीमेट टारगेट अगर आपको अचीव करना है तो उस केस में क्या करना पड़ता है, उस केस में आपको 80-20 रूल फॉलो करना पड़ता है। 80-20 रूल मतलब क्या होता है, अगर आपका वन रेशो टू अचीव हो चुका है, आपने लेट से आपने चार लॉट्स पे काम किया हो, मतलब 100 क्वांटिटी में यहाँ पर आपने काम किया हो, तो उस केस में आप क्या करोगे, 200 पॉइंट आपने अचीव किया तो 75 क्वांटिटी को आप बुक करो, उसका प्रॉफिट जो है उसका आपका प्रॉफिट लॉक करना है, ठीक है। बाकी का जो 25 आपका क्वांटिटी आपके हाथ में बचता है आपके अकाउंट में, उसमें आपको क्या करना है, आपका जो भाव है, जो भी आपने रेट पे आपने शॉर्ट किया हुआ है या जो भी रेट पे आपने एंट्री ली हुई है, उसको आपको वहां पर स्टॉप लॉस लगा के बैठना है। तो उस केस में क्या होगा, अगर आपके फेवर में जाता है अल्टीमेटली और 100 पॉइंट आपको यहाँ पर मिलता है तो आपको वहां पर बुक करना है। अगर लेट से वो रिवर्स करता भी है तो ज़्यादा ज़्यादा क्या होगा, आपने 100 क्वांटिटी में काम किया था, आपने पैसा सिर्फ 75 क्वांटिटी में कमाया, 25 क्वांटिटी होगा, आप भाव टू भाव यहाँ पर कॉस्ट टू कॉस्ट आप यहाँ पर आप निकल चुके हो, ठीक है। तो ऐसा आपको प्लान करना होता है कभी भी बड़े टारगेट्स अगर मैं आपको यहाँ पर देता हूँ तो। फ्लैट ओपनिंग होता है, गैप अप होता है, गैप डाउन होता है, क्लियर हो चुका है। बाइंग जो है हमको यहाँ पर इस लेवल्स को क्रॉस करेगा तो ही हम यहाँ पर प्लान करेंगे, which is somewhere around 39,760। इसके ऊपर निकलता है तो ही आपको यहाँ पर प्लान करना है। नेक्स्ट अगर हम बात करें फिन फाइनेंशियल निफ्टी, फिर अगर हम फिन निफ्टी की यहाँ पर बात करें तो देखिए फिन निफ्टी ने यहाँ पर क्या किया, ब्रेकडाउन दिया इस लेवल्स पे, यहाँ पर फाइनेंशियल निफ्टी यहाँ पर ब्रेकडाउन दिया, उसके बाद रीटेस्ट किया और कहीं ना कहीं हमको यहाँ पर क्लोजिंग जो है नीचे के लेवल्स पे यहाँ पर दिया हुआ है। इसका अगर हम लोग 15 मिनट्स के चार्ट के ऊपर चलते हैं तो देखिए ट्रेडर्स यहाँ पर 15 मिनट के चार्ट के ऊपर हम यहाँ पर आए हैं तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, टॉप से लेके बॉटम तक फिबोनाची ड्रॉ करेंगे। अब तीनों केस अगर हम यहाँ पर डिस्कस करें, लेट्स से कि कल के दिन पे अगर फ्लैट ओपनिंग होता है इस लेवल्स पे या गैप अप ओपन होता है इस लेवल्स पे, तो हम यहाँ पर प्लान क्या करेंगे, थोड़ा सा इसको एक्सटेंड कर देंगे ऐसा इस लेवल्स के आसपास, which is somewhere around 17,690 से लेके 700, ये आता है रिजेक्शन वाला लेवल। यहाँ पर आपके पास ये रिजेक्शन है 38.2% के आसपास का रिजेक्शन है, साथ में आपका जो ट्रेंड लाइन वाला रिजेक्शन बैठता है, ये जो ट्रेंड लाइन बढ़ रही है, बनी, बनी है यहाँ पर बड़े टाइम फ्रेम पे, तो वो भी इसका रिजेक्शन बैठेगा। तो इस लेवल्स के आसपास हम प्लान कर सकते हैं। सत्रह, सेवनटीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड के आसपास हम प्लान करेंगे सेल करने के लिए। स्टॉप लॉस क्या होगा यहाँ पर, थर्टी टू फोर्टी पॉइंट्स के आसपास का आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए। गैप अप खुलता है, फ्लैट ओपनिंग होती है, दोनों ही केस में, दोनों ही केस में यहाँ पर प्लान करेंगे सेल करने के लिए। स्टॉप लॉस आपका होगा थर्टी टू फोर्टी पॉइंट्स के आसपास का। बाइंग कहाँ करनी है, फ्लैट ओपनिंग या गैप अप के बाद यहाँ कुछ भी रिजेक्शन नहीं होता, मार्केट ऊपर की तरफ आ रहा है। तो देखिए ट्रेडर्स यहाँ पर क्या होगा, एक मैं अगर ट्रेंड लाइन आपको यहाँ पर ड्रॉ करके दिखाऊं तो देखिए ये, ये आपकी ट्रेंड लाइन बैठ रही है ऐसा, ठीक है, ये देखिए ये ऐसा, ओके। इन केस अगर हमारा यहाँ पर 17,700 के आसपास नहीं रुकता है मार्केट और ऊपर की तरफ आता है, अपना स्टॉप लॉस हिट करता है और ये हो जाएगा अपना ब्रेकआउट, तो इस लेवल्स के आसपास मतलब समवेयर अराउंड 17,730 के ऊपर हो जाएगा अपना ब्रेकआउट कंफर्मेशन। यहाँ पर हम प्लान कर सकते हैं बाय करने के लिए। टारगेट क्या होगा अपना, फर्स्ट टारगेट हो जाएगा 17,820, नेक्स्ट टारगेट अपना बैठता है 17,900 का। सिंपल। अगर कल के दिन पे गैप डाउन खुल गया, काफ़ी अच्छा खासा गैप डाउन खुल गया, तो उस केस में हम क्या करेंगे, उस केस में यहाँ पर हम लोग फिबोनाची को पहले एक्सटेंड करेंगे ऐसा, ये हमने एक्सटेंड कर दिया, और फिर हम क्या करेंगे, वेट करेंगे इस लेवल्स पे, थोड़ा बहुत उसको रिट्रेसमेंट अगर आता है तो ये था पहले सपोर्ट लेवल जिसको उसने ब्रेक किया, अब दोबारा जब इस लेवल्स के आसपास आएगा तो यहाँ पर हम प्लान कर सकते हैं सेल करने के लिए। तो लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, चाहे वो निफ्टी हो, चाहे बैंक निफ्टी हो, चाहे आपका फाइनेंशियल निफ्टी हो, दोनों ही केस में, तीनों ही केस में आपको फ्लैट ओपनिंग पे कुछ नहीं करना है ट्रेडर्स। मार्केट को रिट्रेसमेंट करने दो, रिट्रेसमेंट करेगा, रिजेक्शन देता है तो हम सेल का प्लान कर सकते हैं, छोटे स्टॉप लॉस से बड़े आरआर के साथ हम यहाँ पर काम करेंगे। इन केस रिजेक्शन वगैरह नहीं देता और ऊपर की तरफ कंटिन्यूस जाता है तो ब्रेकआउट लेवल्स हमारे पास ऑलरेडी रेडी है, तो उस हिसाब से हम यहाँ पर प्लान करेंगे बाइंग करने के लिए, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर देना। Thanks for watching, will see you in the next video.